हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें, हमेशा सद्बुद्धि दे। इसी कामना के साथ आज के वीडियो की शुरुआत करती हूँ दोस्तों। देखिए, आज हम आपसे बात करेंगे आपके मन में जो इच्छा है आखिर वो कब पूरी होगी, अगले कुछ दिनों में आपके साथ क्या होने वाला है, अभी क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, ये सब कुछ हम आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत खास वीडियो होने वाली है दोस्तों आज की, बहुत ही अच्छी वीडियो है, तो पसंद आए प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं ईश्वर का नाम लेकर। स्क्रीन पर देखिए आपको दो चिराग दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट ग्रीन कलर का, सेकंड गोल्डन कलर का है। इनमें से कोई एक चिराग चूज कर लीजिए। उसके बाद देखेंगे कि आपके मन में क्या इच्छा है जो अगले कुछ दिनों में पूरी होगी या नहीं होगी, और अगर हो रही है तो आखिर क्या है, चलिए समझते हैं। चलिए बात कर लेते हैं नंबर वन की, यानी कि पहला नंबर का चिराग जिसने चूज करा है ग्रीन कलर का। देख लेते हैं आपकी कौन सी इच्छा है मन में जो पूरी होने वाली है और क्या कुछ कह रहे हैं Tarot कार्ड आपसे, क्या कहना चाहते हैं अगले कुछ दिनों के लिए। भविष्य के लिए जो लक्ष्य आपने सोच रखा है, जो अपेक्षाएं हैं आपको, अब वो आपके सामने क्लियर होने वाली हैं। इस कारण भी आप केवल अपने काम पर ध्यान लगाएंगे। व्यक्तिगत लक्ष्य आप हासिल करना है आपको, बस ये एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए। इस कारण आप अपनी जीवन शैली में भी बदलाव करने वाले हैं जो आपको दिखेगा। साथ में आपको प्रसन्नता भी होगी, बहुत ज़्यादा खुश होंगे। जिन बातों से नाराज़गी उन पर फिर से आप काम शुरू करेंगे और वो काम संपन्न भी होगा। जी हाँ दोस्तों, भविष्य के लिए सब कुछ क्लियर होता हुआ अगले कुछ दिनों में आपको दिखने वाला। बस यही आपके मन का कंफ्यूजन था, यही मन की कोई इच्छा थी जो पूरी होने वाली है अगले कुछ दिनों में। आपका फोकस बस पूरी तरीके से अपने काम पर दिख रहा है, जो होना भी चाहिए। रुचि की वजह से अन्य लोगों के साथ जुड़कर नई बातों को सीखने की कोशिश भी आपको करनी चाहिए। आप मेहनत करके अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करेंगे। बहुत मेहनती इंसान है, इसमें कोई दोहराय नहीं है कि आपके मेहनत में कोई कमी है। बहुत मेहनती अपने लक्ष्य को पाने के लिए अपनी क्षमता से अधिक आप कार्य कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों मानसिक स्थिति को सुधारने के लिए आपको संगत पर ध्यान देना होगा। आपकी जो दोस्त हैं, आपकी जो संगत है, वो आपकी मेंटली कंडीशन को बहुत ज़्यादा नेगेटिव कर देते हैं जब जब भी आप पॉजिटिव होने की कोशिश करते हैं। जिन लोगों के साथ बातचीत करके आपको निराशा महसूस होती है उन लोगों से जितना ज़्यादा दूर रहेंगे उतना अच्छा है। और जिन लोगों से बातचीत करके आपका हौसला बुलंद होता है, आपको बहुत अच्छा लगता है, आपको ऐसी इच्छा होती है कि नहीं बस अब इनसे बात करें, जाओ मोटिवेट हो रहे हो आप उनसे बात करके, तो फिर आपको उनसे बात कंटिन्यू रखनी चाहिए और जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। कार्यक्षमता बहुत अच्छी है, अपनी इसी कार्यक्षमता से आप अपने लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। क्षमता से अधिक काम ना करें, क्योंकि क्षमता से अधिक अगर काम करेंगे तो शारीरिक प्रॉब्लम आ सकती है। तो थोड़ा वर्तमान के मौसम को ध्यान में रखते हुए आपको अपनी कैपेसिटी का भी ध्यान रखना होगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि काम और पारिवारिक जिम्मेदारियों का बोझ महसूस आपको होने लगेगा। किसी व्यक्ति के साथ बंद हुई बातचीत के बारे में अधिक विचार करने से आप निराशा भी महसूस करेंगे। जितना आप सोच रहे हैं उतनी नेगेटिव परिस्थिति नहीं है। आपको फ़िलहाल सिर्फ लग रहा है कि मेरे साथ बहुत ज़्यादा नेगेटिव कंडीशन डिफ़िकल्ट हो रही है, मेरा ये काम नहीं हो रहा है, मैं क्या करूँ, कैसे मैं काम करूँ। तो समय के साथ जो चीज़ हो जाएगी उस हो जाएगी, टेंशन ना ले, जो जैसे चल रहा है वैसे हो जाएगा। किसी भी व्यक्ति से अपेक्षा के अनुसार सहयोग भी मिलेगा। आप जैसा सोच रहे कि यार इस व्यक्ति से मुझे इतना सहयोग मिलेगा ही नहीं, तो मिलेगा, लेकिन समय के अनुसार मिलेगा, समय से पहले नहीं मिलेगा। करियर से संबंधित जो लक्ष्य आपने रखा है उसे हासिल करने की पूरी तैयारी है आपकी, और वो तैयारी में आप जुट जाइए, लक्ष्य आपको ज़रूर मिलेगा। व्यक्तिगत जीवन को किस प्रकार से सुधारना है ये स्पष्ट होने की वजह से उसी दिशा में आपके द्वारा कोशिशें बढ़ाई जाएंगी। अधिकतर बातों को सुलझाने का हल आपको मिलेगा, इस कारण तनाव कम होगा। अभी के समय में छोटी बातों पर ध्यान रखें, बड़े उद्देश्य जल्द ही हासिल होंगे। देखिए, जितना बड़ा लक्ष्य है, जितने बड़े उद्देश्य है, उन्हें पाने के लिए उतना ज़्यादा संघर्ष भी करना पड़ेगा और उतनी ज़्यादा मुश्किलें भी देखनी पड़ेगी। अगर आप सोच लें कि बड़ा लक्ष्य बहुत आसानी से मिल जाए तो ये संभव नहीं है। थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, इन बातों को समझना होगा। काम की वजह से समाधान और आर्थिक आवक अपेक्षा के अनुसार बन रही है। किसी भी कार्य की शुरुआत से पहले ठीक से योजना बनाने पर ध्यान दें और ये समझें कि जो आपके मन में चल रहा है अब वो इच्छा आपकी पूरी ज़रूर होगी, समय के अनुसार हो जाएगी। बस थोड़ा सा धैर्य रखना होगा, थोड़ा संयम रखना होगा और अच्छे समय का इंतज़ार करना होगा। ज़रूरत है तो अपने लक्ष्य पर कंसंट्रेट करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है, तो ऐसे लोगों का साथ छोड़ने की जो हमेशा आपको नेगेटिव बनाते हैं, निराश करते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं दोस्तों सेकंड नंबर की, यानी कि गोल्ड कलर का जो चिराग जिसने चूज़ करा है, देख लेते हैं कि उनके लिए क्या कह रहे हैं, उनके मन की इच्छा, Tarot कार्ड क्या बता रहे हैं। काम और व्यक्तिगत बातों में आप संतुलन बना नहीं पा रहे, ना तो आप काम को टाइम दे पा रहे हैं, ना ही पर्सनल बातों में आप ध्यान दे पा रहे हैं। अभी भावनात्मक रूप से आप खुद को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करें, लेकिन परिस्थिति पर पूरा नियंत्रण बनाने की कोशिश करें। जितना अधिक ध्यान आप नकारात्मक विचारों पर देंगे उतना आप खुद को कमज़ोर महसूस करेंगे। बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा, कहीं ये तो नहीं होगा, कहीं वो तो नहीं होगा। जो होना होगा वो हो जाएगा, समय पर छोड़ दीजिए, ईश्वर पर छोड़ दीजिए। ईश्वर पर भरोसा रखना बिल्कुल मत छोड़िए।
आस्था रख बना कर रखिए, भरोसा, विश्वास बहुत ज़रूरी है और इसके साथ ही धैर्य रखना भी ज़रूरी है। जैसे जैसे समय आएगा सब चीज़ें हैंडल होती जाएगी, बहुत ज़्यादा घबराने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। भविष्य संबंधी योजना पर आपके द्वारा ध्यान दिया जा रहा है। वर्तमान के जिन बातों में उतार चढ़ाव नजर आ रहा है उनके प्रति फोकस बढ़ाएं। आपको लग रहा है कि यहाँ कंडीशन थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो उस कंडीशन को सुधारने के लिए अपना ध्यान रखना होगा। जहाँ बहुत ज़्यादा चढ़ाव उतार आ रहे हैं वहाँ समझने की कोशिश करनी होगी, वहाँ फोकस बढ़ाना है। व्यक्तिगत निर्णय लेने से पहले परिवार के लोगों के साथ चर्चा जरूर करें, वरना बात बिगड़ सकती है। निर्णय लेने से पहले ज़रूरत से ज़्यादा विचार करने से हाथ आया हुआ अवसर भी आप खो बैठेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा विचार भी आपके लिए दिक्कत दे सकता है। वक्त का ठीक से इस्तेमाल करना आपको आ नहीं रहा है, वरना आपकी लाइफ में अभी तक वो सारी उपलब्धियां आपको मिल जाती जिसके आप हकदार हैं। काम में गति बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आप काम को बहुत धीरे से कर रहे हैं, बहुत ही धीमी गति से कर रहे हैं, अधूरा काम रह जाता है जिससे आपको नुकसान भी होता है। आलस आपके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी हो रहा है। दिनचर्या बहुत अस्त व्यस्त नज़र आ रही है, ना कोई उठने का टाइम फिक्स है, ना कोई सोने का टाइम फिक्स है। करियर से संबंधित एक ही मार्ग चुन करके उसमें खुद को पारंगत करने की कोशिश करें, मतलब करियर को फोकस करने की कोशिश करें। करियर पर थोड़ा सा आपको मेंटली उसको समझना होगा, करियर को हमारे इंटरेस्ट को बढ़ाना होगा कि हमारा करियर क्या है, किस जगह हमें इंटरेस्ट है, क्या एबिलिटी हमारे अंदर, क्या योग्यता, उसे समझ करके फिर हमें इंटरेस्ट से आगे बढ़ना होगा। प्रॉपर्टी से संबंधित लिए गए निर्णय के कारण परिवार के लोगों में असंतोष रहेगा। किसी भी प्रकार के बड़े लेन देन में एक दूसरे के साथ पारदर्शिता बनाए रखनी होगी। अभी वातावरण भले ही आपको तनावपूर्ण लग रहा है, लेकिन समस्याएं तुरंत सुलझेगी। परिवार के लोगों का साथ मिलेगा, मनमर्जी के अनुसार आप काम कर पाएंगे। खुद की गलतियों से कहीं ना कहीं आप सीख लेंगे और लोगों के विरोध को समझने की कोशिश भी करेंगे। जिम्मेदारियां उठाते समय दिल दिमाग दोनों में संतुलन बनाने की कोशिश करें। इस बात को समझें, काम की वजह से परिवार के लोगों से दूर रहना पड़ेगा, अकेलापन बढ़ सकता है। अपनी क्षमता के बारे में जागरूकता आपको महसूस होगी। खुद में बहुत ज़्यादा बदलाव करने की आप कोशिश करेंगे। खुद की समस्याओं की चर्चा किसी के साथ करना संभव नहीं है। अपने आप को प्रेरित करते रहें और ये समझें कि जो हमारे मन में चल रहा है वो कब तक सही होगा। देखिए, हो सकता है कि अभी आप कुछ पाना चाहते हो, कोई इच्छा हो आपकी जो भी पूरी नहीं हो रही हो, उसमें समय लग रहा है। तो समय इसलिए लग रहा है क्योंकि हो सकता है कि जो आपकी इच्छा हो उससे कई गुना बेटर आपको मिले।
हो सकता हो उससे कई गुना अच्छा आपको मिले, है ना। ये भी हो सकता है कि जितना आपको मिल रहा है आप सोच रहे कि मैं उसी में कवर कर लूँ, लेकिन अभी कर लूँ, लेकिन ईश्वर चाहता है कि थोड़ा सा रुक कर वो उससे बड़ा आपको दे। कहते हैं ना कि जब ईश्वर हमसे एक छोटी डॉल छीनता है तो बहुत बड़ा टेडी बियर हमें गिफ्ट के रूप में वो देता है। तो बस इसी तरीके से ईश्वर पर विश्वास रखते हुए हमें जीवन के जीने की कला को सीखना है कि ईश्वर जब देंगे समय के अनुसार हमें दे देंगे, लेकिन फ़िलहाल हमारी मेहनत में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, हमारी सोच में नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए। हमारी सोच को हमें ऐसा बनाना है कि हमारी सोच हमेशा पॉजिटिव रहे, हमेशा हम जीवन में आगे बढ़े, दूसरों को भी आगे बढ़ाने की सीख देते रहे। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।